तो दोस्तों एलेवेंथ ऑफ मई को realme ने अपना दो ब्रांड न्यू सब सीरीज लॉन्च किया था, एक realme narzo 10 और एक realme narzo 10a। तो realme narzo 10 के ऊपर मैंने एक भारी भरकम वीडियो बना के रखा हुआ है, हल्का फल्का नहीं है, यानी कि काफ़ी डिटेल में है। उस फ़ोन को मैंने काफ़ी डिटेल में comparison किया है रेडमी के नोट 8 से, क्योंकि realme narzo 10 का प्राइस है बारह हज़ार रुपया और रेडमी के नोट 8 का ग्यारह हज़ार रुपया, जो कि बहुत भयंकर टक्कर देता है realme के narzo 10 को। तो अगर आपको बारह हज़ार के अंदर कोई फ़ोन लेना है, अगर आप चौदह हज़ार रुपया तक बजट नहीं बना सकते हैं, फोर्टीन थाउजेंड आपके लिए बहुत हो जाता है, ग्यारह हज़ार से बारह हज़ार में आपको कोई अच्छा सा फ़ोन लेना है तो फिर आप मेरा वो वीडियो जाके ज़रूर से देख लीजिएगा। लिंक मैं ऊपर कार्ड में, नीचे डिस्क्रिप्शन में और कमेंट में पिन करके भी डाल दूंगा। काफ़ी डिटेल्ड comparison है, आप अगर एक बार वो वीडियो देख लीजिएगा आपको कोई दूसरा वीडियो देखने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। तो खैर आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं realme narzo 10a के ऊपर, जिसका प्राइस रखा गया है साढ़े आठ हज़ार रुपया, यानी कि eight thousand four hundred and ninety nine rupees. तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा क्या, तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊंगा कि जो साढ़े आठ हज़ार रुपया का प्राइस रखा गया है realme narzo 10a के लिए, ये कितना हद तक सही है, क्या ये ओवर प्राइस्ड है या फिर ये प्राइस इसके लिए सही है। साथ ही मैं वीडियो में आपको इस फ़ोन का सारा फीचर्स बताऊंगा कि आपको इस फ़ोन में क्या कुछ मिलता है, और वो बताते वक्त मैं आपको उस फ़ोन को, इस फ़ोन को realme narzo 10a को कंपेयर भी करके बता दूंगा realme c3 से कि अभी जो इंडिया में realme का c3 present है उससे कितना डिफरेंट है realme का narzo 10 है। और सबसे इम्पोर्टेंट बात, ये जो जीएसटी बढ़ा है, ये जितने भी स्मार्टफोन्स कंपनीज है ये इस जीएसटी के आड़ में अपने फ़ोन को मनमाने रेट पे बढ़ा रहे हैं, यानी कि बोल ऐसे रहे हैं कि जीएसटी बढ़ा है, हमने बस इसलिए प्राइस को बढ़ाया है ताकि हमारा लॉस ना हो। लेकिन यहाँ बात कुछ और है, जीएसटी तो बढ़ा ही है, ठीक है, बढ़ा है तो थोड़ा बहुत फ़ोन का प्राइस बढ़ना चाहिए था, लेकिन मैं आपको प्रूफ के साथ बताऊंगा। बिल्कुल, मैं अगर, मैं आपको अगर बिना प्रूफ का बोलूँगा तो आपको मानना भी नहीं चाहिए और आप मानेंगे भी नहीं, काफ़ी सही बात है, आपको नहीं ही मानना चाहिए, इसलिए मैं प्रूफ भी लेके आया हूँ। तो वीडियो लास्ट तक जरूर से देखिएगा, इसमें आपको काफ़ी सारी बातें पता चलने वाली है। तो दोस्तों, मेरा नाम है सुधांशु रॉय और हमारे चैनल ROY ENCYCLOPEDIA के एक नए और फ्रेश वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो मैंने आपको बता ही दिया कि इस फ़ोन का मार्केट में सिर्फ एक ही वेरिएंट लॉन्च हुआ है, थ्री जी बी रैम के साथ थर्टी टू का इंटरनल, जिसका प्राइस रखा गया है eight thousand four hundred ninety nine, यानी कि साढ़े आठ हज़ार रुपया। वहीं पे मैं अगर realme c3 का बात करूँ जो कि पहले से मार्केट में मौजूद है, उसके अगर आप तीन जी बी रैम के साथ बत्तीस जी बी स्टोरेज का प्राइस देखेंगे तो जी एस टी से पहले हुआ करता था सात हज़ार रुपया, जब जीएसटी लगा तो पाँच सौ रुपया बढ़ाया गया इस फ़ोन का प्राइस, यानी कि साढ़े सात हज़ार रुपया हो गया। लेकिन अगर अभी आप फ्लिपकार्ट पे जाते हैं इस realme narzo 10a के लॉन्च के बाद, तो realme narzo 10a के बाद इस साढ़े सात हज़ार के प्राइस को बढ़ा के और पाँच सौ रुपया बढ़ा दिया गया और उसको कर दिया गया आठ हज़ार रुपया। तो आपने पूरा खेल समझ लिया कि पहले था सात हज़ार, जीएसटी के बाद साढ़े सात किया गया और realme narzo 10a के लॉन्च होने के बाद उस फ़ोन का प्राइस आठ हज़ार रुपया कर दिया गया। तो अब आपको realme c3 मिलता है आठ हज़ार रुपया में और realme narzo 10a मिलता है साढ़े आठ हज़ार रुपया में। अब बात कर लेते हैं फीचर्स की।
तो realme narzo 10a दो कलर वेरिएंट में आपको मिलता है, एक है सो ब्लू और एक है सो वाइट। खैर किस एंगल से उनको ये अपने दिमाग में वो नाम ऐसा आया पता नहीं, लेकिन यही कलर है, एक सो ब्लू है और एक सो वाइट है। और डिज़ाइन कुछ ऐसा है जिसमें पीछे के तरफ बहुत बड़े बड़े लेटर्स में realme लिखा गया है। हाँ, बॉडी पूरा का पूरा प्लास्टिक का है, यानी कि पॉलीकार्बोनेट का है। अब अगर डिस्प्ले की बात कर लूँ तो realme narzo 10a में आपको मिलता है five point, six point five inch का एक एच डी प्लस डिस्प्ले, यानी कि सेवन ट्वेंटी पी वाला, जिसमें आपको मिनी ड्रॉप या फिर आप ड्यू ड्रॉप नॉच जो बोले वो दिया गया है और गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन भी दिया गया है। तो ठीक है भाई साहब, साढ़े आठ हज़ार में आपने बहुत अच्छा चीज़ दिया है, एक एच डी प्लस डिस्प्ले दिया है जिसके ऊपर आप हमें गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन देते हैं। और दोस्तों अगर मैं realme c3 का बात करूं तो उसमें भी बिल्कुल सेम डिस्प्ले दिया गया है, 6.5 इंच का एक एच डी प्लस डिस्प्ले, जिस पे आपको गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोडक्शन मिलता है। तो आपने देख लिया डिस्प्ले बिल्कुल सेम है दोनों ही फोन्स का, पीछे दोनों ही फोन्स में पॉलीकार्बोनेट यानी प्लास्टिक का यूज़ किया गया है, सिर्फ डिज़ाइन में थोड़ा सा डिफरेंस है। अब बात आती है कैमरे की, तो realme narzo 10a के अंदर जो आपको कैमरा दिया गया प्राइमरी कैमरा वो है 12 यानी कि 12 मेगापिक्सल का, जिसका अपर्चर एफ वन पॉइंट एट का है और इसमें सेंसर साइज जो, जो है वो 1.25 माइक्रोन का है। 2 मेगापिक्सल का एक पोर्ट्रेट लेंस है यानी कि बोके इफेक्ट के लिए, और 2 मेगापिक्सल का एक मैक्रो लेंस दिया गया है यानी कि ट्रिपल कैमरा दिया गया है। वहीं पर realme c3 के अंदर भी आपको बिल्कुल सेम कैमरा मिलता है, 12 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा है जिसका अपर्चर एफ वन पॉइंट एट का है और सेंसर का साइज वहाँ भी डिट्टो सेम है 1.25 माइक्रोन का। वहाँ भी आपको 2 मेगापिक्सल का पोर्ट्रेट लेंस मिलता है यानी कि बोके इफेक्ट के लिए। उस फोन में realme c3 में आपको दो ही कैमरा मिलता है, वहाँ पे आपको मैक्रो लेंस नहीं दिया गया। अब अगर आप नहीं जानते हैं तो मैक्रो लेंस का एक्चुअली काम यह है कि अगर बहुत आप अगर नॉर्मल कैमरे से किसी ऐसे ऑब्जेक्ट का फोटो लेने जाइएगा जो कि बहुत ही छोटा है और उसके अगर आप बहुत पास जाते हैं तो वो फोकस नहीं कर पाता है, ब्लर हो जाता है। लेकिन मैक्रो लेंस का यही कैपेबिलिटी ही है कि वो किसी भी ऑब्जेक्ट के एक छोटे से छोटे ऑब्जेक्ट के आप बहुत पास जाके बिल्कुल क्लैरिटी में पिक्चर निकाल सकते हैं। तो अब ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको एक बहुत, आपको कोई ऐसा फोटोग्राफी करना है जिसमें बहुत छोटे ऑब्जेक्ट के बहुत पास जाके फोटो लेना है, फिर ये मैक्रो लेंस आपके काम में आने वाला है, नहीं तो ये 2 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस आपके किसी काम का नहीं है। तो कैमरा में बस दोनों फोन की यही डिफरेंस है। realme narzo 10a में आपको एक एक्स्ट्रा 2 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस मिलता है जो कि आपको realme c3 में नहीं मिलता है। अब बात आती है प्रोसेसर की, तो दोनों ही फोन्स में realme narzo 10a और realme c3 दोनों ही फोन्स में बिल्कुल सेम प्रोसेसर दिया गया है, MediaTek का Helio G70, जिसमें 12 नैनोमीटर के सेमीकंडक्टर का यूज़ किया गया है और इसमें दो कोर काम करता है कॉर्टेक्स ए सेवेंटी फाइव पे जिसका क्लॉक स्पीड 2 गीगाहर्ट्ज़ का है, और 6 कोर काम करता है कॉर्टेक्स ए फिफ्टी फाइव पे जिसका क्लॉक स्पीड 1.7 गीगाहर्ट्ज़ का है। और जीपीयू आपको दोनों ही फोन्स में माली का जी फिफ्टी टू मिलता है। तो इसमें कोई शक नहीं है कि साढ़े आठ हज़ार रुपये के बजट में one of the best processor आपको दिया जा रहा है। अब मीडियाटेक का हीलियो जे सेवेंटी काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है, काफ़ी पावरफुल प्रोसेसर है, तो इस प्राइस के लिए प्रोसेसर काफ़ी अच्छा है। तो आपने देख लिया दोनों ही फोन्स में प्रोसेसर बिल्कुल सेम है। अब आती है बात आती है बैटरी की, तो बैटरी भी दोनों ही फोन्स में बिल्कुल सेम दिया गया है, पाँच हज़ार यानी कि फाइव थाउजेंड एम एच का बैटरी दोनों ही फोन्स में है, दस वाट के चार्जिंग के साथ।
हाँ, मैंने आपको फ्रंट कैमरे के बारे में नहीं बताया, तो दोनों ही फ़ोन्स में आपको फाइव यानी कि पाँच मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा मिल जाता है। दोनों ही फ़ोन्स में L P D D R four X वाले रैम का सपोर्ट है, E M M C five point one वाले स्टोरेज का सपोर्ट दिया गया है, ट्रिपल कार्ड स्लॉट यानी कि दो सिम कार्ड और एक माइक्रो एस डी कार्ड का स्लॉट आपको एक साथ लगाने के लिए दोनों ही फोन्स में दिया गया है। Three point five M audio jack दोनों ही फोन्स में है, स्प्लैश रेसिस्टेंस दोनों ही फोन है, फेस अनलॉक आपको दोनों ही फोन्स में मिल जाता है, लेकिन फिंगरप्रिंट सेंसर आपको सिर्फ और सिर्फ realme narzo 10a में मिलता है, आपको realme c3 में फिंगरप्रिंट सेंसर नहीं मिलता है। तो मैंने आपको सारा स्पेक्स बता दिया। यहाँ पे आपने ये देखा कि अगर मैं डिफ्रेंशिएट करूँ realme c3 को और realme narzo 10 को, तो सिर्फ दो डिफरेंस है। पहला डिफरेंस realme narzo 10a में आपको मिल जाता है एक एक्स्ट्रा दो मेगापिक्सल का कैमरा जो कि मैक्रो लेंस है, जो कि मैंने आपको बताया। और दूसरा डिफरेंस ये है कि आपको रियल, realme narzo 10a में मिलता है एक पीछे में फिंगरप्रिंट सेंसर, जो कि आपको realme c3 में नहीं मिलता है। बस ये दो डिफरेंस है। तो अगर आपको फ़ोन में फिंगरप्रिंट सेंसर चाहिए ही और एक दो मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा चाहिए ही, तो आप बिल्कुल realme narzo 10a ले सकते हैं। लेकिन अगर आपके फ़ोन में फेस अनलॉक है, आपको फिंगरप्रिंट ना मिले फिर भी कोई दिक्कत नहीं है और माइक्रो लेंस का आपको कोई काम नहीं जो कि सिर्फ दो मेगापिक्सल का है, तो आप डेफिनेटली realme c3 लेके अपना पाँच सौ रुपया बचा सकते हैं। वैसे मैं बोलूँगा पाँच सौ रुपया कोई बड़ा चीज़ नहीं है, आप ले ही लीजिए फिंगरप्रिंट वाला। तो अब बात आती है कि क्या ये ओवर प्राइस्ड है। तो गाइज मुझे लगता है कि इस फ़ोन का प्राइस अभी भी पाँच सौ रुपया ज़्यादा है। या तो आपने जिस टाइम में realme c3 लॉन्च किया उसी में आप एक फिंगरप्रिंट सेंसर दे सकते थे, लेकिन आपने नहीं दिया। उसके बाद चलो, अगर आपने एक ऐसा फ़ोन लॉन्च भी किया realme narzo 10a जिसमें आपने दो एक्स्ट्रा फीचर दिया है, एक दो मेगापिक्सल का कैमरा और एक फिंगरप्रिंट सेंसर, तो इस फ़ोन का प्राइस आप बहुत से बहुत रखते हैं तो seven thousand nine hundred ninety nine यानी कि आठ हज़ार रुपये आपको रखना चाहिए था। इस फ़ोन का प्राइस अभी भी पाँच सौ रुपया ज़्यादा है। जी बिल्कुल पाँच सौ रुपया ज़्यादा है। इस फ़ोन का प्राइस बहुत से बहुत आठ हज़ार रुपया होना चाहिए था, जो फीचर्स आपको इस फ़ोन में मिलता है। लेकिन क्या कर सकते हैं, अभी अगर आप साढ़े आठ हज़ार के बजट में जाते हैं तो आपको इससे अच्छा फ़ोन मिलने भी नहीं वाला है। तो डेफिनेटली मैं आपको बोलूँगा कि अगर अभी आपको आठ हज़ार से साढ़े आठ हज़ार में कोई फ़ोन लेना है तो आप realme narzo 10a ही लीजिए। अब बात आती है उस टॉपिक की जो कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि कैसे ये कंपनीज जीएसटी के आड़ में अपने फ़ोन को, फ़ोन के रेट को मनचाहा बढ़ा रही है। गाइस आप ये स्क्रीनशॉट देखिए, ये स्क्रीनशॉट तब का है जब realme, redmi का Note 9 Pro लॉन्च हुआ था। मैं realme से थोड़ा सा उठ के redmi पे आता हूँ। तो जिस टाइम में redmi का Note 9 Pro Max लॉन्च हुआ था उस टाइम में redmi के Note 9 Pro Max का जो सिक्स जी बी रैम के साथ सिक्सटी फोर का वेरिएंट था उसका प्राइस रखा गया था फोर्टीन ट्रिपल नाइन यानी कि पंद्रह हज़ार रुपया, इंग्लिश में बोले तो फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़। उसका जो ऊपर वाला वेरिएंट था सिक्स जी बी रैम के साथ वन ट्वेंटी एट का इंटरनल, उसका प्राइस था सत्रह हज़ार यानी कि सेवनटीन थाउजेंड रुपीज़। और उससे ऊपर वाले एट जी बी रैम और वन ट्वेंटी एट वाले वेरिएंट का प्राइस था उन्नीस हज़ार यानी कि नाइनटीन थाउजेंड रुपीज़। लेकिन जब जीएसटी बढ़ाया गया बारह परसेंट से लेकर उसको अठारह परसेंट किया गया, हाँ अब गवर्नमेंट को ऐसा करना चाहिए था कि कम से कम जो पंद्रह हज़ार का फ़ोन है उस पर उनको जीएसटी नहीं बढ़ाना चाहिए था, क्योंकि वो एक मिडिल क्लास आदमी ही लेते हैं, तो कम से कम उसको बख्श देते हैं। खैर कोई नहीं है, बढ़ा दिए हैं तो अब खैर बात कर ही लेते हैं इस पर।
तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि इस फ़ोन का प्राइस पहले क्या था, जब जीएसटी बढ़ा तो इन सारे फ़ोन के प्राइस में कैसे बढ़ाया गया इस सारे फ़ोन को प्राइस आप देख लीजिए। जो वेरिएंट था छः जीबी रैम के साथ सिक्सटी फोर का इंटरनल, जो कि इनका सबसे सस्ता वेरिएंट था, जिसका प्राइस पंद्रह हज़ार रुपया था, उसके प्राइस को बढ़ा करके अभी कर दिया गया है साढ़े सोलह हज़ार रुपया, यानी कि एक हज़ार पाँच सौ रुपया, पूरा का पूरा डेढ़ हज़ार रुपया बढ़ाया गया है। इससे थोड़े महंगे वेरिएंट पे आते हैं, छः जी बी रैम के साथ एक सौ अट्ठाईस का इंटरनल, उसका प्राइस था जीएसटी बढ़ने से पहले सत्रह हज़ार रुपया, लेकिन अभी है अठारह हज़ार रुपया, यानी कि सिर्फ एक हज़ार बढ़ाया गया। और इससे ऊपर वाला जो वेरिएंट है आठ जी बी रैम के साथ एक सौ अट्ठाईस का इंटरनल, उसका प्राइस पहले था उन्नीस हज़ार रुपया, अभी है बीस हज़ार रुपया, यानी कि इस फ़ोन के प्राइस को भी सिर्फ और सिर्फ एक हज़ार रुपया बढ़ाया गया। तो आप खुद सोचिए, अगर ये सच में सिर्फ जीएसटी के रिगार्डिंग ही बढ़ाते हैं, अगर सिर्फ जीएसटी बढ़ा है इसलिए सिर्फ उसके मुताबिक ही प्राइस को बढ़ाते हैं, तो जो फ़ोन सस्ता है उसमें प्राइस ज़्यादा नहीं बढ़ता और जो महंगा है उसमें कम नहीं बढ़ता। मेरे कहने का मतलब यह है कि जो सस्ता फ़ोन था जिसका प्राइस सिर्फ पंद्रह हज़ार रुपया था, उसमें डेढ़ हज़ार रुपया बढ़ा के साढ़े सोलह कर दिया गया, वहाँ पे वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का इंक्रीमेंट हुआ, यानी कि सस्ता फ़ोन में उनको ज़्यादा जीएसटी लग गया, ज़्यादा महंगा पड़ गया। और जो महंगा था उससे थोड़ा ज़्यादा महंगा था सत्रह हज़ार का, उसमें सिर्फ एक हज़ार रुपया बढ़ाया गया, यानी कि जो फ़ोन सस्ता था उसमें उनको जीएसटी ज़्यादा लग गया और जो फ़ोन महंगा था उसमें उनको जीएसटी कम लगा, इसलिए महंगे फ़ोन में सिर्फ हज़ार रुपया, सेम मॉडल है, मॉडल भी चेंज नहीं है, थोड़ा सा महंगा है, महंगा वेरियंट है बस, वहाँ पे थाउजेंड रुपीज़ का इंक्रीमेंट हुआ है, लेकिन सस्ते वाले मॉडल में पंद्रह सौ रुपये का इंक्रीमेंट हुआ है। ऐसे मैंने सिर्फ आपको एक एग्जाम्पल मैंने आपको दिया है, ऐसा आपको बहुत सारा एग्जाम्पल मिल जाएगा अगर आप सर्च करेंगे तो। अगर आपको कोई नया एग्जाम्पल मिलता है आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, मेरे लिए नहीं बाकी व्यूअर्स के लिए जो कि ये वीडियो देखेंगे, और अगर कमेंट सेक्शन तक पहुंचते हैं तो उनको पता चलना चाहिए कि और कौन सा फ़ोन है जो ऐसा किया, किस किस फ़ोन के साथ ऐसा किया गया है। तो अगर आपको कुछ कुछ ऐसा पता चलता है, कोई और भी ऐसा मॉडल लगता है जिसके प्राइस के साथ ऐसे खिलवाड़ किया गया हो, इनफैक्ट सारे के सारे हैं, realme का कोई वेरिएंट हो गया, रेडमी का कोई वेरिएंट हो गया, डायरेक्ट हज़ार रुपया और पंद्रह सौ रुपया नहीं बढ़ सकता था, वो इन्होंने पाँच सौ रुपया अगर जीएसटी से बढ़ा है तो पाँच सौ अपने फायदे का भी जोड़ा है, तो ऐसे किया गया है। तो आपको भी अगर ऐसा कोई फ़ोन लगता है तो आप मुझे जरूर से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता दें, ताकि जो बाकी के व्यूअर्स इस वीडियो को देखें वो कमेंट में जाने के बाद उस चीज़ को जान पाएँ। इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, और अगर आप ऐसा करते हैं तो ये बहुत अच्छा काम होगा। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो जिसमें मैंने अपना एक बहुत छोटा सा opinion दिया है realme narzo 10a के ऊपर, जिसका पहला सेल 22 मई को चलने वाला है, और मैंने आपको बताया है कि 10 के ऊपर वीडियो बन चुका है, आप जाके देख सकते हैं। और साथ ही मैंने आपको ये भी दिखा दिया कि कैसे जीएसटी के आड़ में कंपनीज प्राइस के साथ खिलवाड़ कर रही है। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो? अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर से करेगा। इस आपका एक लाइक से मुझे बहुत सारा मोटिवेशन मिलता है, जो कि सबसे मेन चीज़ है आगे बढ़ने के लिए। तो आपको अगर वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो आप लाइक जरूर से करें, नहीं पसंद आता है बिल्कुल डिसलाइक कर सकते हैं, ये आपका हक है, आप बिल्कुल डिसलाइक कर दीजिए इस वीडियो को अगर आपको नहीं पसंद आता है तो। अगर आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताएंगे कि क्या मैं गलत कर रहा हूं तो मुझे और ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए, और अगर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। नहीं जुड़ना है तो ठीक है, कोई बात नहीं, नहीं भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल का आइकन दबा दीजिए, ताकि जैसे ही वीडियोज़ अपलोड करूं आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you for watching, have a great day.